हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल cricketexpert में। दोस्तों, IPL 2023 का 15वां मुकाबला रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु और लखनऊ सुपर जायंट्स के बीच में chinnaswamy cricket stadium Bengaluru में 10 अप्रैल को खेला जाना है और आज के इस वीडियो में हम इस मुकाबले के लिए पिच का प्रीव्यू करेंगे और साथ ही दोनों टीमों के प्लेइंग 11 का प्रीव्यू करेंगे कि कौन सी टीम मजबूत है। वीडियो को अंत तक देखिएगा, वीडियो पर बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है। इससे पहले आपसे कहना चाहेंगे, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन के बेल पर आल वाला बटन ऑन कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिए। दोस्तों, जैसा कि हमने पहले ही pitch report स्पेशल सेगमेंट में chinnaswamy cricket stadium Bengaluru के पिच का प्रीव्यू किया था और उसमें हमने बाउंड्री साइज से लेके सारे स्टैट्स को कवर किए थे, t20 इंटरनेशनल और आईपीएल स्टैट्स भी थे, तो आप उसको देख सकते हैं, उसमें आप लोगों का अच्छा रिस्पांस मिला है। लेकिन आज के इस वीडियो में हम इस पर्टिकुलर मुकाबले के लिए प्रीव्यू करेंगे, आपको बताएंगे कि इस मुकाबले से हम क्या एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं। यह दूसरा मुकाबला होगा chinnaswamy cricket stadium में IPL 2023 का। इससे पहले जो पहला मुकाबला खेला गया था जिसमें केकेआर और साथ ही रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु और मुंबई इंडियंस आपस में टकराई थी और इस मुकाबले में rcb की टीम ने आसानी से मुंबई इंडियंस को हरा दिया था।
चिन्नास्वामी में हुए इस पहले मुकाबले में।
पहले बैटिंग करते हुए मुंबई इंडियंस की टीम शुरुआती झटकों के बाद तिलक वर्मा की शानदार फाइटिंग स्कोर की बदौलत 171 रन का बढ़िया स्कोर बनाई, लेकिन जवाब में rcb की टीम अपने ओपनर के दम पर viratkohli के नॉट आउट 82 और 5 डुप्लेसिस के 73 की बदौलत मात्र 2 विकेट के नुकसान पर आसानी से 17वें ओवर में ही 8 विकेट से ये मुकाबला जीत लिया था। यहाँ पर भी दोस्तों हमें अच्छी बैटिंग की उम्मीद है। बल्लेबाजों के अनुकूल ये पिच है, छोटी बाउंड्री है, कुल मिला के यहाँ पर 60 से 70 मीटर, मीटर के रेंज की बाउंड्री देखने को मिलती है, जहाँ पर अमूमन ढेरों स्कोर बनते हैं। थोड़ी बहुत स्पिनर को भी मददगार होती है ये पिच, थोड़ा धीमा जब खेलने लगती है, लेकिन कुल मिला के अच्छे स्कोर हमको देखने को मिलते हैं। बात करें दोस्तों यहाँ पर दोनों टीमों के परफॉर्मेंस के बारे में, तो जहाँ पर rcb की टीम की शुरुआत शानदार रही थी और मुंबई इंडियंस जैसी एक बढ़िया टीम को आसानी से हरा दिया था, लेकिन अगले ही मुकाबले में rcb की टीम हार का सामना करना पड़ा था, जबकि केआर की टीम ने एक बड़ी हार थमा दी थी rcb को। तो वहीं पर दूसरी तरफ लखनऊ सुपर जायंट्स का सफ़र अब तक ठीक-ठाक चल रहा है। लखनऊ सुपर जायंट्स ने कुल मिला के इस आईपीएल में इस आईपीएल में अब तक 3 मुकाबले खेल चुकी है लखनऊ की टीम, जिनमें से 2 मुकाबले जीते हैं। इस दौरान दिल्ली कैपिटल और साथ ही sunriserhyderabad को हराया था, तो वहीं पर एक मुकाबले में सीएसके के अगेंस्ट एक करीबी हार का सामना करना पड़ा था। और पॉइंट टेबल्स की अगर हम बात करें तो लखनऊ सुपर जायंट्स यहाँ पर दूसरे नंबर पर मौजूद है, जिनका 3 मुकाबलों में 2 जीत और 1 हार के साथ। तो वहीं पर rcb की टीम 2 मुकाबलों में 1 जीत और 1 हार के साथ 7वें पायदान पर मौजूद है।
दोस्तों, कुल मिला के इन आंकड़ों से लखनऊ सुपर जायंट्स मजबूत लग रही है, लेकिन क्योंकि ये rcb का होम ग्राउंड है और rcb में viratkohli इस समय अच्छे टच में दिख रहे हैं, तो हम कांटे की उम्मीद कर सकते हैं। आपको क्या लगता है इस मुकाबले का क्या रिजल्ट निकलेगा, कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।